Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं PRIYANKA। सो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं एक eye cream की रिव्यू, जो कि है vaadi herbal की eye cream. एंड ये जो eye cream है इसे मैंने नायका से परचेज़ किया है। इनका प्राइस लिया है वन फोर्टी रुपीज़। दोस्तों, अक्सर हम लोग अपनी स्किन को, अपनी बॉडी स्किन को, अपनी फेस स्किन को मॉइस्चराइज़ करते हैं, उन्हें हाइड्रेट करते हैं, लेकिन आइज़ के अराउंड हम लोग क्रीम नहीं लगाते हैं, क्योंकि बहुत सारे फेस मॉइस्चराइज़र में लिखा हुआ होता है कि आप अपने आइज़ के अराउंड कोई ये मॉइस्चराइज़र मत लगाइए। ऐसा बहुत सारी क्रीम पे लिखा हुआ रहता है। तो इससे क्या होता है, आपकी फेस तो बहुत ज़्यादा मॉइस्चराइज़ हो जाती है, लेकिन आपकी जो अंडर आई है वो बहुत ज़्यादा ड्राई रह जाती है। इससे अगर आप आई मेकअप करती हैं, अगर आप सेल्फी वगैरह खींचती हैं तो आपकी आई मेकअप अच्छे तरीके से होती नहीं है। एंड साथ ही साथ आपकी आइज़ की जो डार्कनेस है वो बढ़ता चला जाता है, आपकी आइज़ उतना अच्छा नहीं लगता है एक समय के बाद। एंड उससे क्या होता है ना, रिंकल्स बहुत ज़्यादा हो जाती हैं, पफीनेस बहुत ज़्यादा बढ़ती हैं एंड आइज़ की जो स्किन है वो डैमेज हो जाती है। तो आ, मैं आपको यही बोलूँगी, जैसे कि आप लिप्स के लिए लिप बाम यूज़ करते हैं, फेस के लिए मॉइस्चराइज़र यूज़ करते हैं, वैसे ही आप आइज़ के लिए एक eye cream इस्तेमाल करना स्टार्ट कर दीजिए। ख़ास करके विंटर से बहुत ज़्यादा आइज़ ड्राई होती हैं। एंड ये जो eye cream है इसे मैंने vaadi herbal से लिया है। इसे आ, मैं अभी डेली यूज़ कर रही हूँ। एंड ये जो eye cream है इस पर क्या क्या लिखा हुआ है वो मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगी, तो वीडियो लास्ट तक देखिएगा। एंड इसे मैं आपको अप्लाई करके भी दिखाऊंगी। एंड इसमें जो eye cream का जो आ, आ, जो जार है वो मैं आपको दिखा देती हूँ। ब्यूटीफुल जार है eye cream का, आप देख सकते हैं कितना सुंदर इसका जार है। कुछ इस तरीके का इसका कंटेनर टाइप जार है। एंड ये है eye cream, बहुत ही ज़्यादा थिकनेस के साथ ये eye cream बना हुआ है, जो कि आपकी आइज़ पे बहुत ही ज़्यादा मॉइस्चराइजिंग इफ़ेक्ट देती हैं, आपकी आइज़ को मॉइस्चराइज़ करती हैं, आपकी आइज़ को बहुत ज़्यादा ठंडक देती हैं। एंड आई एरिया की जो स्किन है उन्हें बहुत ज़्यादा हेल्दी एंड ग्लोइंग बनाती हैं। एंड इसमें जो जो इंग्रेडिएंट्स है वो मैं आपको पढ़ के बताती हूँ। ये जो eye cream है ये कुकुम्बर के साथ बना हुआ eye cream है एंड इसमें है almond oil and pink rose है इसमें। ओके, एंड ये आप ये जो eye cream है ये आपकी आइज़ की जो स्किन है उनकी डार्कनेस को दूर करती हैं। एंड आपकी जो आइज़ की जो रिंकल, बहुत ज़्यादा रिंकल अगर आपकी हो रही है तो रिंकल्स होने से पहले ही आप ये eye cream use करेंगे तो आपकी जो रिंकल्स की समस्या है वो भी ये दूर करने में हेल्प करती हैं। एंड ये रिड्यूस करती हैं पफीनेस को। अगर आपकी आइज़ पे पफीनेस का समस्या है तो आप eye cream अगर यूज़ करती हैं तो उससे पफीनेस जो है वो दूर होती है। एंड साथ ही साथ मॉइस्चराइजिंग एंड स्मूथनिंग स्किन तो आपकी करती हैं, आइज़ की डलनेस को भी ये दूर करती हैं। ओके एंड इसमें है almond oil and cucumber extract जो कि ये एक under eye cream है। एंड इसमें बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स हैं। एंड इसमें है कुकुम्बर जो कि आपकी आइज़ की पफीनेस को दूर करती है, आपकी आइज़ की जो स्किन डार्क हो रही है उसे लाइटन करने में हेल्प करती हैं कुकुम्बर की जूस। एंड बहुत सारे वीडियो में आपको देखने को मिला होगा कि कुकुम्बर को कट करके आइज़ के ऊपर लगाया जाता है, इसीलिए क्योंकि कुकुम्बर आइज़ के जो डार्कनेस है उन्हें दूर करती हैं। तो कुकुम्बर का जूस से बना हुआ है ये क्रीम। एंड इसमें आलमंड ऑयल है जो आपकी आईज़ की रिंकल को दूर करती हैं। एंड इसमें पिंक रोज़ है जो नरिशमेंट के साथ साथ बहुत ही अच्छा एक मॉइस्चराइजिंग की भी काम करती हैं। सो, ये जो मॉइस्चराइज़र है इसे आप डेली यूज़ कर सकते हैं, मॉर्निंग पे भी यूज़ कर सकते हैं, नाइट टाइम पे भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें शिया बटर है, कोकोनट ऑयल है, आलमंड ऑयल है, विटामिन ए है, विटामिन डी है इसमें एंड रोज़ वाटर है। सो, बहुत सारे इंग्रेडिएंट्स के साथ ये बना हुआ प्रोडक्ट है। कुकुम्बर है इसमें जो कि आपकी आइज़ की डार्कनेस को दूर करती हैं, पफीनेस को दूर करती हैं, आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करती हैं, आइज़ की स्किन को under eye को मॉइस्चराइज करती हैं। इसमें आलमंड ऑयल है। तो बहुत ही अच्छे अच्छे इंग्रेडिएंट्स इसमें हैं, तो इन्हें आप डेली यूज़ करें। इससे आपको एक यंगर फ्रेश आई लुक मिलता है जो कि डेली के लिए बहुत अच्छा है। एंड एज बढ़ने के बाद आइज़ का जो स्किन है वो बहुत ज़्यादा ख़राब दिखने लगता है। तो अभी से अगर आप अपने आइज़ के स्किन का भी ध्यान रखेंगे तो एज के साथ साथ वो भी ठीक रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, मैं इसे आपको अप्लाई करके दिखाती हूँ। सो, दोस्तों ये है vaadi herbal की under eye cream की पैकेजिंग। आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर एक बॉक्स के भीतर इसका eye cream का पैकेजिंग है। इनकी पैकेजिंग मुझे बहुत अच्छी लगी। एंड आप देख सकते हैं कितना सुंदर इनका जार है। एंड इसे आप कहीं भी कैरी करके लेके जा सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा बड़ा सा ही जार है इनका। एंड ये बहुत टाइम तक चलने वाला है। इसका प्राइस लिया है वन फोर्टी रुपीज़। बहुत ही ज़्यादा थिकनेस है इस क्रीम पे। एंड अगर आपकी आईज़ बहुत ज़्यादा ड्राई होती है तो मैं इसे आपको हाईली रिकमेंड करूँगी, आप इन्हें एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा। एंड मेकअप करने से पहले भी आप इन्हें अप्लाई कर सकते हैं एंड रात को सोने से पहले भी आप इन्हें अप्लाई कर सकते हैं। एंड ये जो क्रीम है इसमें कोकम्बर एक्सट्रैक्ट है। अगर आपको खीरा कट करके आपकी आइज़ पे लगाने का टाइम नहीं मिलता है तो इस क्रीम पे खीरे की जूस है जो आपकी आइज़ की जो डार्कनेस है उसे लाइटन करने में हेल्प करती हैं। आलमंड ऑयल है, पिंक रोज़ है जो आपकी आइज़ को मॉइस्चराइज़ करती हैं, साथ ही साथ रिंकल को भी दूर करती हैं। एंड आइज़ की डार्कनेस को दूर करना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है एंड मॉइस्चराइज़ रखना बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है एंड रिंकल इससे नहीं होती है दोस्तों अगर आप एक अच्छा eye cream यूज़ करते हैं तो।
सो, दोस्तों आपने देखा कि ये प्रोडक्ट कैसा है तो ये प्रोडक्ट है बहुत ही अच्छा आप इन्हें डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं अपने बैग में भी कैरी करके कहीं भी इन्हें लेके जा सकते हैं। मेकअप करने से पहले भी आप इन्हें ट्राई कर सकते हैं skincare करने के बाद भी आप इन्हें ट्राई कर सकते हैं। सो आप इन्हें किसी भी तरीके से ट्राई कर सकते हैं। eye cream एक रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जैसे कि लिप बाम का होना। एंड बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है आप इन्हें डेफिनेटली ट्राई करें। बहुत ही ज़्यादा रीज़नेबल प्राइस में ये आपको मिल जाती हैं। तो ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो फिर लाइक कमेंट शेयर ज़रूर से कर दीजिएगा। And please subscribe to my YouTube channel and bell icon को ज़रूर से हिट करके रखिएगा ताकि मेरी आने वाली जो नोटिफिकेशन है वो आपके पास इजीली पहुंच सके। सो मैं मिलती हूँ आपके साथ फिर एक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों, बाय एंड खुश रहिए, हैप्पी रहिए, मेरी वीडियो देखते रहिए एंड मुझे सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिए। So bye bye.